आज हम आपके सामने जो टॉपिक लेके आए हैं वो है अपरदन चक्र। अपरदन चक्र से मतलब होता है अपरदन, यानी कि जिसकी परतें उखड़ती हो, कुछ नया बनता हो और बाद में वो सब नष्ट हो जाता हो। इस प्रकार का एक चक्र होता है परतों के द्वारा, उसको अपरदन चक्र कहते हैं। भूपटल पर अंतर्जात, भूपटल यानी कि हमारी पृथ्वी के ऊपरी जो धरातल है उसकी बात हो रही है, भूपटल की, हमारी पृथ्वी की। तो भूपटल पर अंतर्जात, अंतर्जात यानी कि आंतरिक, तथा बाह्यजात, बाह्यजात यानी कि बाहरी प्रक्रमों द्वारा उत्थान एवं समतलीकरण की जो प्रक्रिया होती है उसे अपरदन कहते हैं। यानी कि भूपटल पर यानी हमारे पृथ्वी के अंदर अंतर्जात बहुत सी शक्तियां हैं, जैसे हमने पढ़ा था पिछले लेसन में, ज्वालामुखी, भूकंप, भ्रंश, अनेक तरह की क्रियाएं होती है। बहिर्जात होती है अपरदन की और निक्षेपण की, है ना। निक्षेपण यानी तो जमाव होता है और अपरदन यानी कि उससे परतों का उखड़ना या एक तरह से हट जाना होता है। तो इस तरह की जो प्रक्रिया होती है उसके द्वारा उत्थान एवं समतलीकरण, उसके द्वारा क्या होता है, उत्थान होता है यानी कि कुछ ऊंचा भाग उड़ जाता है, जैसे पर्वतनुमा कुछ आकृति बन जाती है। समतलीकरण यानी कि धीरे धीरे वो आकृति नष्ट हो जाती है और समतल मैदान में परिवर्तित हो जाती है। तो इस तरह की जो प्रक्रिया होती है अंतर्जात और बाह्यजात प्रक्रमों द्वारा उत्थान और समतलीकरण की जो प्रक्रिया होती है उसे अपरदन चक्र कहते हैं। डेविस के अनुसार कोई भूदृश्य संरचना, प्रक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है। ये डेविस महोदय ने कहा है, इसकी इनकी डेफिनेशन डेफिनेशन यही है और यही इसी तरीके से इन्हीं शब्दों में हमें याद करना पड़ेगा। कोई भूदृश्य, भू पृथ्वी, दृश्य यानी उसका उसका दिखाई देना, किस प्रकार की वो दिखाई देती है, तो वो किस पे डिपेंड करता है, संरचना, उसकी रचना कैसे हुई है, उसमें प्रक्रम किस प्रकार चलता है उस और कितनी अवस्था में जाके हुआ है। जैसे तीन अवस्था, चार अवस्था, पांच अवस्था, कितनी अवस्थाओं में, जैसे होता है ना अब बच्चे के लिए लेते हैं बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था, प्रौढ़ावस्था, इस तरीके से लेते हैं तो उनकी एक उम्र निर्धारित होती है, है ना। उसी तरीके से हमारी पृथ्वी पे भी जो भी क्रियाएं होती है उनका एक समय निर्धारण होता है, तो वो कितने से कितने वर्ष तक में एक एक समय के चक्र चल रहा है उसको बोलते हैं हम अवस्था। तो भूदृश्य की संरचना यानी कि किस तरीके से उसकी रचना हो रही है, उसकी प्रक्रिया और उसकी अवस्था का प्रतिफल होता है। ठीक है, क्या कहेंगे हम डेविस महोदय के अनुसार, कोई भूदृश्य संरचना, प्रक्रम तथा अवस्था का प्रतिफल होता है।
पहला पॉइंट है, यहाँ समझने के लिए लेंगे कि संरचना, प्रक्रम और अवस्था आखिर में होता क्या है। डेविस महोदय हमें क्या समझाना चाह रहे हैं, इस बात को लेंगे। तो पहला संरचना से अभिप्राय है भूपटल की शैलों की भूवैज्ञानिक रचना, है ना। जो हमारे भूपटल पे जो शैलें हैं यानी कि चट्टाने हैं, उनकी भूवैज्ञानिक रचना किस प्रकार से हो रही है, ठीक है। प्रक्रम है स्थलाकृति का स्वरूप निर्धारित करने में जो प्रोसेस होता है वैसा ही योगदान होता है, जैसे कि लेह के भूकंप में कलम, लेख के स्वरूप में कलम का होता है। प्रक्रम यानी प्रोसेस से ले सकते हैं हम कि किसी भी स्थलाकृति को बनने में कई वर्षों बीत जाते हैं, किसी को कार्य होने में। यदि कहीं कटाव हो रहा हो, नदी का ही कटाव ले लें तो नदी का कटाव में क्या होता है, एकदम से नदी नहीं बन जाती है कि वहां पर किस तरह से भू आकृति थी, तो उसको पानी के बार बार जितने थपेड़े पड़ेंगे वैसे पे वहाँ पे वहाँ की मिट्टी हटती चली जाती है और एक स्थान लेती चली जाती है। इसी प्रकार जब धरातल पे प्रक्रिया होती है तो यदि पठार बनने में, पर्वत बनने में या सामान्य मैदान बनने में जो प्रक्रिया चलती है और वो कई सालों तक चलती है, है ना। तो स्थलाकृति का स्वरूप निर्धारित करने में जो प्रक्रम होता है, जो प्रोसेस होता है, वैसा ही इसका योगदान, प्रक्रम का ऐसा ही योगदान होता है। जैसा कि लेख के स्वरूप में कलम का योगदान होता है। जैसे कि लेख, हम कोई लेख लिखते हैं तो उसमें कलम ज़्यादा काम करती है, तो कलम पूरी तैयार रहती है कि उसमें कितनी स्याही है और कितने पॉइंट पर उसे दबाने पर अक्षर बन पाएंगे, है ना। तो, तो हम उसे लिख पाएंगे, कितना प्रेशर देने पे हम उसे लिख पाएंगे। तो इसी प्रकार स्थलाकृति का निर्माण होता है कि कितनी, कितना प्रेशर और कितना टेम्परेचर, ये सब बातें होती है और उनके अनुसार कैसा स्वरूप उसका निर्धारित हो रहा है। तीसरी हम लेते हैं लिए महोदय के अनुसार, डेविस महोदय के अनुसार कि स्टेज यानी कि अवस्था। तीन शब्द लिए थे, संरचना, प्रक्रम और अवस्था। तीसरा शब्द है अवस्था। इसका अभिप्राय स्थलखंड के विकास की विशिष्ट अवस्था से है। ये बोल रहे हैं कि जब स्थलखंड का निर्माण हो रहा है, विकास हो रहा है, यानी कि वो बढ़ रहा है, जैसे कोई स्थलखंड में जमाव होता चला जा रहा है तो वो किसका रूप धारण कर लेगा, या तो पर्वत का या पठार का, है ना। तो विकास की विशिष्ट अवस्था से है। डेविस के अनुसार मानव जीवन की भांति स्थलखंड के विकास में भी युवा, प्रौढ़ एवं वृद्धावस्था क्रम से आती है। जिस तरह से एक बालक, छोटा बच्चा होता है, बाल्यावस्था होती है, फिर किशोरावस्था होती है, फिर युवावस्था, प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था चलती है। उसी प्रकार जब हमारे स्थलखंड के निर्माण होते हैं तो स्थलखंड भी युवा, प्रौढ़ और वृद्धावस्था के क्रम से निकलते हैं।
डेविस अपरदन चक्र की संकल्पना, Concept of cycle of erosion. Davis अठारह सौ निन्यानवे, डेविस ने कब दिया था ये? अठारह सौ निन्यानवे में। तो डेविस ने भौगोलिक चक्र की संकल्पना का प्रतिपादन करते हुए बताया कि भौगोलिक चक्र समय की वह अवधि है जिसके अंतर्गत उत्थित भूखंड अपरदन के प्रक्रम द्वारा प्रभावित होकर एक आकृति विहीन समतल मैदान में बदल जाता है। इसको समझ लो आप पहले कि भौगोलिक चक्र जो होता है, यानी कि पृथ्वी पे जो क्रिया होती है वो एक चक्र, एक, एक सिस्टम के सिस्टम जैसे होती है कि कब कौन सी क्रिया होनी है। जैसे उत्थान की हुई, यानी कि उत्थान यानी बढ़ना या जमाव के फलस्वरूप पर्वत पठार का निर्माण हो जाना। तो भौगोलिक चक्र समय की वो अवधि है, तो एकदम से किसी पर्वत या पठार का निर्माण नहीं होगा, उसके लिए वर्षों लग जाएँगे। वहाँ पर बार बार जमाव होगा, निक्षेपित होगा, इस तो उस जगह पर पर्वत का निर्माण होगा, जिसके अंतर्गत उत्थित भूखंड अपरदन के प्रक्रम द्वारा प्रभावित होकर, है ना, इसकी समय की वो अवधि है। तो हर काम लग, में इस तरह के काम होने में समय लगता है, कई सालों लग जाते हैं, ठीक है। तो जिसके अंतर्गत उत्थित भूखंड यानी कि उठा हुआ जो पृथ्वी का जो भाग है वो अपरदन के प्रक्रम द्वारा प्रभावित होकर एक आकृति विहीन समतल मैदान में बदल जाता है। इनका कहने का मतलब है कि एक उत्थित भूखंड यानी कि एक पर्वत जैसी जो आकृति है, धीरे धीरे अपरदन की क्रिया के द्वारा प्रभावित होकर आकृति विहीन यानी कि धीरे धीरे वो नष्ट हो जाता है और एक मैदान में बदल जाता है, ठीक है। तो डेविस का कथन है कि स्थल रूप, संरचना, प्रक्रम तथा समय का प्रकार्य होता है। स्थल रूप किसका है? संरचना का, कि किस प्रकार की रचना उस पर हो रही है, प्रक्रम यानी उस प्रकार का कार्य हो रहा है और कितना समय उसमें लग रहा है। चक्रीय संकल्पना का आरेखीय प्रदर्शन। यहाँ देखो चित्र के माध्यम से इसमें दर्शाया गया है ओ, एक्स और वाई, ती, तीन बिंदु लिए गए हैं, एक तो ओ, एक्स और वाई, है ना। तो जो एक्स बिंदु है वो तो हमें समय की ओर ले जा रहा है और वाई बिंदु जो ले जा रहा है वो ऊंचाई की ओर ले जा रहा है। तो इसमें देखो ओ से लेकर सी तक या ओ से लेकर बी तक की जो है, जो भाग है, ये उत्थान की गति है। ये इसमें क्या हो रहा है, यहाँ जमाव हो रहा है और धीरे धीरे पर्वत का निर्माण हो रहा है, जो शिखर बन रहे हैं उनकी ऊंचाई निर्धारित हो रही है। तो पहले तो नीचे तल था, चाहे ए है वहाँ पे तो नीचे तल था, लेकिन उस पर धीरे धीरे जमाव होता गया और इसमें समय एक रचना बनी, तली की ऊंचाई हुई और धीरे धीरे वो ऊंचाई और बढ़ती चली गई और शिखर बनना शुरू हो गया। तो देखो वो ऊंचाई शिखर तक पहुँच गई, ठीक है। तो ये कौन सी अवस्था हुई? ये अवस्था हुई युवा अवस्था। यहाँ पे लिखा हुआ है युवा, ठीक है। उसके बाद ए से डी तक और बी से ई तक और सी से एफ तक जो प्रक्रम चला है वो प्रौढ़ावस्था का चला है, ठीक है। प्रौढ़ावस्था में क्या होता है कि वो ऊंचाई एक निर्धारित शिखर तक तो पहुँच गई, लेकिन जब जब प्रौढ़ावस्था एंड की ओर होती है तो थोड़े से ढलान की ओर आ जाती है, ठीक है। तो शिखरों की ऊंचाई में देखना सी से एफ तक, बी से ई तक, तली की ऊंचाई थोड़ी सी ई जो पॉइंट है और एफ जो पॉइंट है वहाँ थोड़ा सा देखना आप, थोड़ा सा झुकाव आ रहा है, शिखर में थोड़ी सी नीचाई आ रही है। यानी कि कौन सी प्रक्रिया शुरू हो गई? अपरदन की प्रक्रिया। और अपरदन में हमें पता है कि क्या होता है, कुछ कटाव होता है। तो शिखर अब वैसा का वैसा नहीं रहा, थोड़ा सा झुकाव आ गया। उसके बाद देखो आप डी, डी पॉइंट से लेके आगे तक ये है वृद्धावस्था। वृद्धावस्था में क्या हुआ, इस तरह से कटाव हुआ, इस तरह से अपरदन हुआ कि जो शिखर था वो धीरे धीरे क्या हुआ, एक समतल मैदान में परिवर्तित हो गया। आप देखो नीचे ढलान की ओर है सारा वक्र हमारा, ई से लेके आगे तक जितना भी जाता है और एफ से लेके आगे तक और डी जो दे रखा है बिंदु, यहाँ से लेके आगे तक जितना भी जा रहा है वो कैसा है, थर्ड स्टेज वृद्धावस्था। इसमें सारा वक्र ढलान की ओर है, यानी कि धीरे धीरे समतलीकरण की प्रक्रिया हो रही है। इसका प्रथम भाग, इस भाग में स्थलखंड का उत्थान प्रारंभ होता है, जिसे ओ सी ओ बी रेखाओं द्वारा दिखाया गया है। देखो ओ सी और ओ बी रेखाओं द्वारा दिखाया गया है। इसमें ऊंचाई तथा उच्चावच दोनों में वृद्धि होती रहती है। अभी मैं आपको समझा के समझाया मैंने इस चीज को कि ओ सी और ओ बी रेखाओं द्वारा जो दिखाया गया है इसमें ऊंचाई और उच्चावच दोनों में वृद्धि हो रही है। देखो उत्थान की ओर है, ओ सी और ओ बी में ऊंचाई बढ़ी हुई है, है ना। द्वितीय भाग है इसका, इसमें उत्थान पूर्णतः समाप्त हो जाता है तथा अपरदन कार्य प्रारंभ हो जाता है। द्वितीय जो यानी जो अवस्था थी हमारी प्रौढ़ावस्था, इसमें उत्थान की जो ऊंचा ऊंचाई बढ़ने की गति थी वो समाप्त हो गई, है ना। अब इससे ज्यादा ऊँचा नहीं हो रहा है। और कौन सी प्रक्रिया शुरू होगी, धीरे धीरे सी से एफ तक आते आते अपरदन की जो प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो जाती है। तृतीय भाग है, इस भाग में समयावधि सर्वाधिक है, जिसमें अपरदन चक्र की प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था दोनों सम्मिलित है। इसमें ऊपरी वक्र पर अपरदन प्रारंभ हो जाता है। निम्न अपरदन की तुलना में क्षैतिज अपरदन तीव्र होता है, ठीक है।
इसमें क्या है तृतीय भाग में कि इस भाग में समय अवधि सर्वाधिक लगती है, समय सबसे ज्यादा लगता है। और अपरदन चक्र है जो प्रौढ़ावस्था तथा वृद्धावस्था दोनों सम्मिलित है इसमें इसमें ऊपरी वक्र पर अपरदन प्रारंभ हो जाता है और निम्न अपरदन की तुलना में क्षैतिज अपरदन तीव्र होता है। देखो सी एफ से लेके आगे तक की और ई से लेके आगे तक की जो प्रक्रिया है वृद्धावस्था की, इसमें देखो अपरदन की प्रक्रिया है जो बहुत तेजी से हो रही है और ये क्षैतिज अपरदन हो रहा है, ठीक है। तो समतलीकरण की प्रक्रिया हो रही है और ढाल में नीचाई आ गई है, ठीक है। उसके बाद है अगले महोदय है हमारे पेंक के भू आकृतिक तंत्र की संकल्पना। डेविस का हमने पढ़ लिया है, अब पढ़ेंगे पेंक। अब देखते हैं हम पेंक महोदय हमें अपरदन चक्र के बारे में क्या बताते हैं। पेंक ने डेविस के समय निर्भर सिद्धांत के विपरीत समय स्वतंत्र सिद्धांत का प्रतिपादन किया है। पेंक के अनुसार स्थल रूपों का विकास विवर्तनिक उत्थान की दर एवं निम्नीकरण की दर रेट ऑफ डिग्रेडेशन के बीच की प्रावस्थाओं का प्रतिफल होता है। क्या बता रहे हैं पेंक महोदय? ये बता रहे हैं कि स्थल रूपों का जो विकास है वो विवर्तनिक उत्थान की दर एवं निम्नीकरण की दर, एक तो उत्थान यानी कि ऊंचाई बढ़ने की दर और निम्नीकरण यानी कि उसके घटने की दर, है ना, के बीच की प्रावस्थाओं का प्रतिफल होता है। आगे देखते हैं पेंक के भूआकृति तंत्र का आरेखीय प्रदर्शन। पेंक ने भी कुछ शब्द काम में लिए हैं इसके लिए। पहला शब्द है आफस्टिजिंडे इंटीवकलुंग, है ना। इसमें हो, इसमें है कि इस अवस्था में उत्थान की गति दर तीव्र होती है। जैसे हमने डेविस में पढ़ा था वही सेम प्रोसेस है कि उत्थान की गति तेज हो रही है, यानी कि जो एक भाग है वो धीरे धीरे पठार या पर्वत का रूप धारण करता जा रहा है, जिसके फलस्वरूप उच्चावच तथा ऊंचाई दोनों में वृद्धि हो रही है। यहाँ तक हमारे उसके सेम है, उसको नाम दिया है इसने अपस्टिजिंडे इंटीवकलुंग, ठीक है ना। तो उत्थान की गति ते, तेज हो रही है और उच्चावच और ऊंचाई दोनों में वृद्धि हो रही है। दूसरा प्रोसेस जो दिया है इसने ग्लिक फार्मिंग इंटीवकलुंग। इस अवस्था में उत्थान की गति दर में वृद्धि होती है, जिसके फलस्वरूप भौम्याकृति, भौम्याकृति यानी कि भूमि की आकृति में समान विकास होता है तथा घाटी के पार्श्व ढाल सीधे पाए जाते हैं। ये बोल रहे हैं कि उत्थान की गति बराबर वृद्धि हो रही है और इसके फलस्वरूप जो भूमि की आकृति है वो कैसी होती है, उनका विकास समान दर से होने लग जाता है, है ना, समान होने लग जाता है और घाटी के पास ढाल सीधे पाए जाते हैं। जो ढाल होते हैं वो एकदम सीधे हो जाते हैं। हम चित्र के माध्यम से देखेंगे इसको।
तीसरा इन्होंने शब्द काम में लिया है अवस्थी जेंडे इंटीवकलुंग। इस अवस्था में स्थलखंड का विकास अवसान की ओर अग्रसर होता है। अवसान की ओर यानी कि उनकी जो धीरे धीरे उसकी गति कम होने लग जाती है, क्योंकि उत्थान समाप्त हो जाता है किंतु अपरदन की दर तीव्र रहती है। यहाँ पर उत्थान की गति है जो रुक जाती है और अपरदन यानी कि उसके कटना शुरू हो जाता है। इस दशा में निम्न अपरदन के स्थान पर क्षैतिज अपरदन सक्रिय हो जाता है। यहाँ पे भी देखो, वहाँ पे लास्ट में यही था कि क्षैतिज अपरदन शुरू हो जाता है, यहाँ पर भी तीसरे अवस्थी जेंडे इंटीकलुंग में क्षैतिज अपरदन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है। अब इसी को हम चित्र के माध्यम से समझेंगे। देखो, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ स्टेज बताई गई है। इसमें बताया गया है कि पहली ओ से लेकर बी और सी तक उत्थान की गति चल रही है और एफ और आई और ई और एच में बताया गया है कि एक समतल यहाँ पर उत्थान रुक जाता है कि इतना उत्थान है, ठीक है। उसके बाद है आई से लेके एल और एस से लेके के तक की जो प्रक्रिया है उसमें क्या है कि धीरे धीरे अपरदन का स्टार्टिंग हो गया है और के एल से लेके आगे और के से लेके आगे तक इसमें अपरदन तेजी से, तेज गति से होता है और क्षैतिज अपरदन होता है, जिससे कि समतलीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, ठीक है। इन्होंने कितनी अवस्थाएँ बताई है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, पांच अवस्थाएं बताई है, ठीक है। ओ से लेके सी तक तो उत्थान हो रहा है, एफ में भी उत्थान बताया गया है, एफ आई में विकास रुक गया है और एक समतलीकरण हो गया है, वहाँ पे विकास रुक गया है और समान गति हो गई है, समतलीकरण नहीं, समान गति हो गई है, ठीक है। फिर आई के बाद एल में अपरदन प्रारंभ हो गया है और एल से लेके आगे आगे तक क्षैतिज अपरदन हो गया है, जिससे समतलीकरण यानी कि मैदान में परिवर्तित होने की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। यहाँ पे भी ऊंचाई दे गई, दी गई है वाई के द्वारा और समय बताया गया है एक्स के द्वारा, ठीक है। यह हमारा अपरदन चक्र का प्रोसेस है, दोनों साइंटिस्ट का ये पूरा होता है। मुझे उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। यदि आपको कुछ भी और समझना हो तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।